Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका यूपी पुलिस सब इंस्पेक्टर का जो है 12 नवंबर का प्रथम पाली का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 12 नवंबर के प्रथम पाली के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किसी भी एग्ज़ाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि जनगणना ये जो है किस सूची का विषय है। तो देखिए ये जो जनगणना है ना, ये आपका संघ सूची का विषय है, तो संघ सूची आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन द्वारा जो है बाजरे का वर्ष ये जो है कब घोषित किया गया था। तो देखिए यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो है बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष ये 2023 को जो है घोषित किया गया है, तो 2023 आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि विटामिन डी का जो है रासायनिक नाम पूछा गया था। तो देखिए विटामिन डी का जो रासायनिक नाम होता है ना वो कैल्सीफेरोल होता है, तो कैल्सीफेरोल आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले अन्य शिफ्ट में अगर आपसे रासायनिक नाम पूछा जाए विटामिनों का, तो विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है वो रेटिनॉल होता है, बी वन का थायमीन होता है, बी टू का जो आपका राइबोफ्लेविन होता है, उसके बाद बी थ्री की बात कर ले तो निकोटिनामाइड या फिर नियासिन होता है, उसके बाद बी फोर का अगर पूछा जाए तो एडिनिन होता है, बी फाइव का अगर पूछा जाए तो पैंथोनोइक एसिड होता है, वहीं अगर बी सिक्स का पूछा जाए तो पायरोडेक्सिन होता है, बी सेवन का बायोटीन होता है, बी नाइन का जो है फॉलिक अम्ल होता है, उसके बाद बी इलेवन का जो आपका सॉलिसिलिक अम्ल होता है, बी ट्वेल्व का जो है साइनोकोबाल्मिन होता है, विटामिन सी का अगर पूछा जाए तो एस्कॉर्बिक एसिड होता है। आज जो आपका विटामिन डी का पूछा गया कैल्सीफेरोल करेक्ट होगा। विटामिन ई का अगर पूछा जाए तो टोकोफेरोल होता है, विटामिन के का अगर पूछा जाए तो फ्लियोक्यूनोन होता है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है। तो वर्तमान में जो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं ये एन के सिंह है, तो एन के सिंह आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है कि भारत का पहला जेंडर पार्क ये जो है किस राज्य में विकसित किया गया है। तो देखिए भारत का जो पहला जेंडर पार्क है ना ये आपका केरल राज्य में इसे चालू किया गया है, तो केरल आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कालिंजर का किला ये जो आपका कहाँ पर स्थित है। तो देखिए ये जो कालिंजर का किला है ना इसे जो है चंदेल शासकों द्वारा बनवाया गया था और ये जो आपका उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में बांदा जिले में स्थित है, तो उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर जिला पूछा गया होगा तो बांदा फिर आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका आया था कि जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये जो आपका किस संविधान संशोधन के तहत जो है भारत में लागू किया गया था? तो देखिए जीएसटी को जो है ये आपका 101वें संविधान संशोधन के तहत लागू किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को जो है ये 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। नेक्स्ट आपका आया था कि सुमित्रानंद पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार ये जो है कब मिला था? तो देखिए सुमित्रानंद पंत को जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार ये 1968 में दिया गया था। वहीं अगर पद्म भूषण के बारे में पूछा जाए तो सुमित्रानंद पंत को पद्म भूषण जो है ये 1961 में दिया गया था। तो 1968 आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गोरखपुर का के जो है किससे जीआई टैग मिला है? तो देखिए गोरखपुर में जो है ये गोरखपुर टेराकोटा को जो है जीआई टैग दिया गया है, तो टेराकोटा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अजात शत्रु के लेखक कौन है? तो देखिए ये आपका हिंदी से क्वेश्चन आया था, तो अजात शत्रु के जो लेखक है ना ये जयशंकर प्रसाद हैं, तो जयशंकर प्रसाद आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मीराबाई चानू ये जो आपका किस खेल से संबंधित है? तो देखिए ये जो मीराबाई चानू है ना ये भारत तोलन यानी वेट लिफ्टर से संबंधित है, तो वेट लिफ्टर आपका करेक्ट हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि मीराबाई चानू ने जो है टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीती थी, ठीक है, और किस वर्ग में? तो उनचास केजी के वर्ग में जो है सिल्वर मेडल जीती थी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एक क्वेश्चन और आपका शायद ओलंपिक से पूछा गया था, जो कि टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर पूछा गया था। तो अगर ये पूछा गया होगा ना शुभंकर, तो मिराई तोवा इसका करेक्ट आंसर हो जाता, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर एक आया था कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम ये जो है कब लागू किया गया था? तो देखिए सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम को जो है ये सत्रह अक्टूबर दो हज़ार को जो है लागू किया गया था, तो सत्रह अक्टूबर दो हज़ार आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये जो है कब लागू हुआ था? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि संसद द्वारा जो है 23 मई 1986 को इसे पारित किया गया था और 19 नवंबर 1986 को जो है लागू किया गया था, तो 19 नवंबर 1986 आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर पारित पूछा जाए तो पारित में जो है 23 मई 1986 आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि दीपशिखा के रचनाकार कौन है? तो देखिए दीपशिखा के जो रचनाकार हैं ये महादेवी वर्मा है, तो महादेवी वर्मा आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आया था कि आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर पूछा गया था। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो हेडक्वार्टर है ना ये वाशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है, तो वाशिंगटन डीसी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि परमानंद कटारा केस ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो आपका परमानंद कटारा केस है ना ये आपका चिकित्सा के अधिकार से संबंधित है, तो चिकित्सा का अधिकार आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि आईपीसी सेक्शन 23 यानी भारतीय दंड संहिता की धारा तेईस, ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए आईपीसी की धारा तेईस जो है ये आपका सदोष अभिलाभ विधि विरुद्ध साधनों द्वारा ऐसी संपत्ति का अभिलाभ है जिसे प्राप्त करने वाला व्यक्ति अवैध रूप से जो है उसका हकदार ना हो। तो ये जो आपका आईपीसी तेईस के धारा से संबंधित है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अकबरनामा के कितने भाग हैं? तो देखिए अकबरनामा के पुस्तक के जो लेखक है ये आपके अबुल फजल है, लेकिन पूछा गया था कि कितने भाग हैं। तो देखिए अकबरनामा के जो है टोटल तीन भाग हैं, तो तीन भाग आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बुक्सा टाइगर रिजर्व ये जो आपका किस राज्य में है? तो देखिए ये जो बुक्सा टाइगर रिजर्व है ना ये आपका वेस्ट बंगाल राज्य में है, तो पश्चिम बंगाल आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था क्वेश्चन एक कि एकवार्थ समिति ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो एकवार्थ समिति था ना ये आम बजट और रेल बजट को अलग कर दिया गया था इसमें, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था चीन की संसद का नाम पूछा गया था। कुछ बच्चे बता रहे थे कि चीन की राजधानी पूछा गया था, तो देखिए मैं आपको दोनों बता दूं कि चीन की जो राजधानी है ना वो आपका कौन सा है, तो बीजिंग है, ठीक है। और चीन की संसद का नाम क्या है, तो ये पीपल्स कांग्रेस है, तो पीपल्स कांग्रेस आपका करेक्ट हो जाएगा। और विश्व में सबसे ज़्यादा सीट चीन में ही है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। कितना सीट है, तो दो हज़ार नौ सौ अस्सी सीट है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि परमानंद कटारा, ये तो मैंने आपको बता दिया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया ये जो है किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, तो ये अनुच्छेद इकसठ आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत राज्यों का संघ है, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो ये अनुच्छेद आर्टिकल वन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका अनुच्छेद 343 से प्रश्न आया था। देखिए मैं आपको बता दूं कि अनुच्छेद से आपके चार से पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अनुच्छेद 343 जो है इसमें जो है भारत हिंदी को जो है भारत की राजभाषा घोषित किया गया था, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि रामप्पा मंदिर ये जो आपका किस राज्य में है, तो ये तेलंगाना में है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट ये जो आपका कहाँ पर है, तो देखिए भारत का जो पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है ना ये आपका मथुरा में है, तो मथुरा आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है उनहत्तरवां संविधान संशोधन, ये जो है किससे संबंधित है पूछा गया था। तो देखिए उनहत्तरवां जो संविधान संशोधन है ना इसमें जो है दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया था, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अनुच्छेद 123 ये जो आपका किससे संबंधित है, तो देखिए अनुच्छेद 123 जो है इसमें राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हिंदी में ज्ञानपीठ पुरस्कार पहली बार किसे दिया गया था, तो ये सुमित्रानंद पंत को दिया गया था, और कब, तो उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रथम भाषा आयोग का गठन ये जो है कब हुआ था, तो देखिए प्रथम भाषा आयोग का जो गठन है ना ये 1955 में हुआ था, तो 1955 आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका हिंदी से आता कि सच्चरित्र में कौन सा संधि होता है? तो देखिए सच्चरित्र में जो आपका व्यंजन संधि होता है, तो व्यंजन संधि आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अजात शत्रु के रचनाकार कौन थे? तो देखिए अजात शत्रु के जो रचनाकार थे ये जयशंकर प्रसाद थे, तो जयशंकर प्रसाद आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से किस राज्य में जो है द्विसदनीय विधानमंडल है? तो देखिए द्विसदनीय विधानमंडल जो है भारत के छः राज्य में है। आपके कौन ऑप्शन में जो भी होगा इन छः राज्यों में से आंध्र प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है, कर्नाटक में है, तेलंगाना में है और बिहार और उत्तर प्रदेश राज्य में है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन दिया होगा वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति ये जो है किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो अनुच्छेद 213 के अंतर्गत जो है राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने का शक्ति प्रदान किया गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कोप 21 ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए कोप 21 जो है ये आपका पेरिस जलवायु समझौता से संबंधित है, जो कि आपका 2015 में आयोजित किया गया था। तो पेरिस समझौता आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कोरोना काल में भारत में कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? तो देखिए कोरोना काल में भारत में जो है ये आरोग्य सेतु ऐप जो है लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस वर्ष शुरू किया था? तो देखिए महात्मा गांधी के द्वारा दांडी यात्रा जो है ये 12 मार्च 1930 को शुरू किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत की पहली मिस वर्ल्ड महिला कौन थी? तो देखिए भारत की जो पहली मिस वर्ल्ड महिला थी ये रीता फारिया थी। अगर मिस यूनिवर्स अगर पूछा गया होगा तो सुष्मिता सेन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि विश्व स्वास्थ्य दिवस ये जो है कब मनाया जाता है? तो देखिए प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है ये 7 अप्रैल को मनाया जाता है। और आपको कमेंट करके जवाब देना है कि 2021 में इसकी थीम क्या रही थी, ये जो आपको कमेंट करके ज़रूर जवाब देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किस संविधान संशोधन के द्वारा जो है सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो देखिए छत्तीसवें जो संविधान संशोधन हुआ था जो कि 1975 के द्वारा सिक्किम राज्य को जो है पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो छत्तीसवां संविधान संशोधन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है सल्तनत काल की है? तो देखिए ये जो सिंधु नदी है ना ये सल्तनत काल का है, तो सिंधु नदी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अनुच्छेद 15 ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए अनुच्छेद 15 में जो है सभी नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के समान मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि जैसे कि कुछ क्वेश्चन के आंसर मुझे नहीं पता है, मतलब पता है लेकिन एग्जैक्ट क्या दिया गया था ये मुझे नहीं पता है। जैसे कि केशवानंद भारती केस ये जो आपका किससे संबंधित है ये पूछा गया था। आर्थिक योजना का विषय पूछा गया था। बच्चन सिंह केस से संबंधित आपका प्रश्न पूछा गया था। गोलकनाथ केस से संबंधित आपका प्रश्न पूछा गया था। सरला मुर्दल केस से संबंधित आपका प्रश्न पूछा गया था। बालाजी राघवन केस से संबंधित आपका प्रश्न पूछा गया था। इनके इनको जिनको भी इनका आंसर पता है वो बच्चे जो है कमेंट करके बता सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.